हेलो एवरीवन, मैं अरविंद genuine classes में आपका स्वागत करता हूं। इस वीडियो में आपसे बात करूंगा राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड lab असिस्टेंट भर्ती 2022 बेस्ट बुक और सिलेबस के बारे में। इसके अलावा आपके काफ़ी सारे कमेंट आ रहे हैं कि सर बेस्ट बुक बताइए, तो इस वीडियो के अंदर काफ़ी सारी चर्चा करने वाला हूं। डिटेल में आपको सिलेबस के हिसाब से बुक्स के बारे में बताऊंगा और क्या रणनीति होगी, कैसे तैयारी करें, ये जो बचा हुआ समय है इसमें हम कैसे प्रिपरेशन करें कि हमारा एक अच्छा स्कोर आए। तो बिल्कुल रणनीति के साथ में बेस्ट बुक कौन कौन सी है इस पर भी हम चर्चा कर लेंगे। तो पैसेंस बनाकर वीडियो का अंत तक देखना है। जिसने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गाइस, वो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली सभी वीडियो का notification आप तक पहुंच जाए। आइए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वैसे तो मैंने काफ़ी सारी वीडियो बना रखी है, प्लेलिस्ट भी बना रखी है, और लेकिन फिर भी आपके काफ़ी सारे कमेंट आ रहे हैं कि सर एक बार वापस से बता दीजिए बेस्ट बुक कौन कौन सी है, सेल्फ स्टडी कैसे करें, काफ़ी सारे आपके कमेंट आ रहे हैं। तो इस वीडियो के बाद में आपके जितने भी डाउट है वो क्लियर हो जाएंगे, ठीक है ना। तो हमारा टॉपिक है आज के वीडियो का, वो है best books for R S M S S B lab assistant 2022 exam, ठीक है। सबसे पहले हम बात करें सिलेबस, तो आपको पता ही है अभी जो सिलेबस है, अभी जो पुराने सिलेबस के आधार पर हम पढ़ रहे हैं, क्योंकि अभी तक notification नहीं आया है, यहाँ पर जो है सिलेबस भी जारी नहीं हुआ है, तो जो पुराना सिलेबस है उसी के आधार पर हम लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है। सिर्फ हमें अभी एक बात पता लगी है और वो बात है कि 4 जून को हमारा पेपर होगा, ठीक है। तो हमें एक टारगेट तो मिल गया है कि भाई 4 जून को हमारा पेपर है, तो 4 जून के हिसाब से हमको तैयारी करनी है। लगभग 4 मंथ हमारे पास में है, जिसमें से भी समय निकलता जा रहा है। तो यहाँ पर सिलेबस की बात करें तो एक तो साइंस वाला पोर्शन है आपका, एक राजस्थान जीके वाला है, ठीक है। साइंस का सिलेबस बड़ा है क्योंकि साइंस में आपके बायोलॉजी होती है, केमिस्ट्री होगी और इसके अंदर फिजिक्स होगी। लेकिन राजस्थान जीके में भी ऐसा नहीं कम है, राजस्थान जीके के अंदर भी 50 क्वेश्चन आते हैं, लगभग 50 एमसीक्यूज होंगे और लगभग 100 नंबर का आपका यहाँ पर पेपर होगा। तो यहाँ पर साइंस के आपके 3 पार्ट हो गए, बायोलॉजी, केमिस्ट्री और फिजिक्स। तो जैसे मैंने आपको बताया कि राजस्थान जीके के 50 क्वेश्चन होंगे 100 मार्क्स के, वहीं साइंस की बात करें तो यहाँ पर आपके जो है लगभग 100 क्वेश्चन आने वाले हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा होंगे आपके यहाँ पर बायोलॉजी के, उसके बाद में केमिस्ट्री के, उसके बाद में फिजिक्स के। तो 100 एमसीक्यूज रहेंगे और 200 नंबर का आपका यहाँ पर ये पूरे मार्क्स होने वाले हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं राजस्थान जीके की बात करें तो राजस्थान जीके के लिए, क्योंकि ये जो ऐसी भर्ती है इसमें ट्वेल्थ के जो विद्यार्थी होते हैं, जो साइंस बैकग्राउंड से होते हैं, जिन्होंने इलेवन ट्वेल्थ साइंस से पास किया है, वो विद्यार्थी इसमें अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है ना। जिन्होंने 12वीं विज्ञान संकाय के अंदर यानी एग्रीकल्चर, मैथ्स या बायोलॉजी से पास की है, वही विद्यार्थी इसमें अप्लाई कर पाएंगे। तो ट्वेल्थ पास विद्यार्थी जो होते हैं उनको जीके का इतना नॉलेज नहीं होता है। तो अगर आप पढ़ रहे हैं, आप पहली बार पढ़ रहे हैं, तो आपको अच्छे से पढ़ना होगा, तभी आप चीज़ों को सीख पाएंगे, ठीक है। तो क्या-क्या सिलेबस होगा, आर्ट के बारे में होगा, कल्चर के बारे में होगा, हिस्ट्री के बारे में होगा, ज्योग्राफी के बारे में होगा। ये 4 बड़े-बड़े पॉइंट हैं, ठीक है। कला संस्कृति हो गया, इतिहास हो गया और आपका यहाँ पर ज्योग्राफी हो गया। ये 2 बुक आपको दिख रही होंगी, ये भाग पहला है और ये भाग दूसरा है, ठीक है ना। इन दोनों बुक्स के अंदर राजस्थान जीके का कंप्लीट डिटेल दे रखा है। आर्ट एंड कल्चर हो, हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, सब कुछ आपको डिटेल में मिल जाएगा। एमसीक्यू।
भी आपको मिल जाएंगे, पीवाईक्यू जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो भी आपको मिल जाएंगे कि राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की जितनी भी एग्जाम हुई है उसमें कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आए हैं जीके के अंदर, वो सवाल आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो जो समय बचा हुआ है, लगभग जो भी हमारे पास समय है उसके अंदर आपको प्रिपरेशन करनी है, ठीक है ना, और यही बुक आपको बार बार पढ़नी है। मैं आपको बता सकता हूं कि आर्ट एंड कल्चर के लिए आप इस राइटर की बुक ले आइए, हिस्ट्री के लिए आप ये ले आइए, ज्योग्राफी के लिए आप ये ले आइए। अलग अलग बुक लाने से कोई मतलब नहीं है, आपको ये दो संस्करण लेके आने हैं, ये दो बुक लेके आनी है जो एक ही है, लक्ष्य की बुक है, दो इसके पार्ट हैं। यही बुक आपको बार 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 पढ़नी है। ध्यान रहे आपको सिलेबस के अनुसार ही पढ़ना है। मान लीजिए आर्ट एंड कल्चर में आपके दस टॉपिक हैं तो आपको दस ही पढ़ना है, क्योंकि ये बुक्स तो कंप्लीट है, इसमें तो पूरा सिलेबस है, तो आपको पूरा सिलेबस नहीं पढ़ना है। आपका जो lab असिस्टेंट का सिलेबस है, मान लीजिए आर्ट एंड कल्चर में प्रमुख लोक देवी देवताएं हैं या पर्यटक हैं, पर्यटन स्थल हैं, जो भी टॉपिक है, आभूषण हैं, वही टॉपिक आपको पढ़ने हैं। तो अकॉर्डिंग टू सिलेबस आपको बुक्स में से जो भी टॉपिक है वो पढ़ने हैं और उनके एमसीक्यूज पढ़ने हैं। तो ये जितनी बार आप पढ़ सकते हो आपकी एग्जाम से पहले उतनी बार आपको पढ़ना है। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं बायोलॉजी साइंस वाले पोर्शन की। साइंस की बात करें तो बायोलॉजी सबसे ज़्यादा आएंगे, क्योंकि बायोलॉजी के दो पार्ट होते हैं, एक तो होता है जूलॉजी, ठीक है, एक होता है बॉटनी, आप सभी को पता है, ठीक है। मैथ्स वाले विद्यार्थी जो हैं उनके लिए थोड़ा सा टिपिकल होगा, क्योंकि उन्होंने ग्यारहवीं बारहवीं एनसीईआरटी नहीं पढ़ा है या ग्यारहवीं बारहवीं के अंदर जो है यहाँ पर बायोलॉजी नहीं पढ़ा, तो थोड़ी सी ज़्यादा मेहनत करनी होगी, आप कर लेंगे, समय है आपके पास में। तो जूलॉजी और बॉटनी, तो यहाँ पर जो बॉटनी और जूलॉजी है इसका सिलेबस थोड़ा ज़्यादा होगा। सबसे पहले बात करते हैं जीव विज्ञान पार्ट फर्स्ट की, इसके अंदर कौन कौन से टॉपिक दे रखे हैं। देखो सिलेबस को पहले पढ़ना बहुत ज़रूरी है। आप बुक्स ले आते हो, बहुत सारे राइटर्स की बुक्स ले लेते हो, नोट्स ले लेते हो किसी भी कोचिंग के, वो ज़रूरी नहीं है कि आपके पास मटेरियल कितना है, आपका सिलेबस क्या है, ऑथेंटिक मटेरियल कौन सा है, आप कितने समय दे रहे हैं पढ़ने के लिए, ये तीन बात बहुत ज़रूरी है। ये तीन बात का संगम अगर आपका हो गया तो आपका सिलेक्शन निश्चित है, ठीक है। तो देखते हैं बायोलॉजी सिलेबस। इसमें पहला टॉपिक है जो आपने इलेवंथ में पढ़ा होगा, अगर आप बायोलॉजी के स्टूडेंट हैं, इलेवंथ की बुक में एनसीईआरटी में आपको ये टॉपिक मिल जाएंगे। एक तो शैवाल, कवक, इसके अलावा ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, ठीक है ना, अनावर्त बीजी, आवर्त बीजी, सामान्य लक्षण, यानी कुल मिला के थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जो पादपों का वर्गीकरण है उसके बारे में यहाँ पर दे रखा है। नेक्स्ट यहाँ पर टॉपिक है आवर्त बीजी पादपों की आकारिकी, ठीक है ना, मार्फोलॉजी ऑफ एंजियोस्पर्म। तो जिम्नोस्पर्म भी है, एंजियोस्पर्म, दोनों टॉपिक आपके हैं। इसमें आपको बताना है मूल, स्तंभ, पर्ण की संरचना, पुष्प और बीज के बारे में, ठीक है ना। थर्ड टॉपिक है प्लांट एनाटॉमी, यानी पादप शरीर के बारे में, सेकेंडरी ग्रोथ क्या होती है, उत्तक क्या होते हैं, इनके बारे में। चौथा टॉपिक है आपका पादप कार्यिकी, ठीक है ना, प्लांट फिजियोलॉजी, ठीक है। तो ये कंप्लीट सिलेबस जो आप देख रहे हैं बॉटनी का सिलेबस है, ठीक है ना। किसका सिलेबस है? बॉटनी का सिलेबस है, आप देख पा रहे हैं, क्योंकि बॉटनी के टॉपिक हैं सब, पादपों के बारे में, ठीक है, पादप कार्य के बारे में यहाँ पर दे रखा है। नेक्स्ट टॉपिक ये है आपका पर्यावरण अध्ययन, ये भी आपका बॉटनी में आ जाएगा। पूरा एनवायरमेंटल दे रखा है इसमें, इसमें आपको पढ़ना है पारिस्थितिक तंत्र क्या होता है, ठीक है ना, ऊर्जा प्रवाह क्या होते हैं, पर्यावरण प्रदूषण क्या होते हैं, इसके बारे में पढ़ना है। और सबसे इंपॉर्टेंट जैव विविधता, ठीक है। तो ये सभी टॉपिक्स को आपको पढ़ना होगा। नेक्स्ट टॉपिक है बायोकेमिस्ट्री, ठीक है, या बायोटेक्नोलॉजी। बायोटेक्नोलॉजी की यहाँ पर हम बात करें कि ऐसा टॉपिक जो ट्वेल्थ में इसके चैप्टर्स आपको मिलेंगे, एक दो चैप्टर आपको इलेवंथ में भी मिल जाएगा। नए टॉपिक है, पहले हम नहीं पढ़ते हैं, दसवीं तक इसके बारे में हमें कोई जानकारी नहीं होती है, ग्यारहवीं बारहवीं में आके हम टॉप-, इन टॉपिक्स को पढ़ते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर सामान्य जानकारी, डीएनए क्या होता है, ट्रांसजेनिक पादप क्या होते हैं, जंतु क्या होते हैं, चिकित्सा क्षेत्र में बायोटेक्नोलॉजी का क्या उपयोग है, उसके बारे में आप लोग पढ़ोगे। सातवां टॉपिक है इकोनॉमिक्स इंपॉर्टेंस ऑफ प्लांट, और आठवें नंबर का टॉपिक है सेल। सेल वैसे हम काफ़ी समय से पढ़ते आ रहे हैं, लेकिन और डिटेल में आपको इसको पढ़ना होगा। तो जितने भी टॉपिक यहाँ पर दे रखे हैं आप सिलेबस के अनुसार ही आपको एनसीईआरटी में से पढ़ना है, क्योंकि एनसीईआरटी बुक बहुत बड़ी है, ठीक है ना। बोल तो देते हैं सभी टीचर आपको बोलते थे भाई एनसीईआरटी पढ़ो, ठीक है ना, क्या बोलते थे कि एनसीईआरटी पढ़ो, लेकिन एनसीईआरटी छोटी मोटी नहीं है, एनसीईआरटी बहुत बड़ा है, ठीक है ना। एनसीईआरटी में आपको वही टॉपिक पढ़ने हैं जो आपके सिलेबस में है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जीव विज्ञान यानी ये जो पूरा सिलेबस है आपका जूलॉजी का है, जिसमें आपका जेनेटिक हो गया, जंतु जगत का वर्गीकरण हो गया, या आपके पूरा सिस्टम हो गया, पाचन तंत्र, उत्सर्जन तंत्र, जनन तंत्र, ठीक है ना, ये सभी सिस्टम आ गए। जितने भी ह्यूमन सिस्टम होते हैं वो सब सिस्टम आपको पढ़ने हैं। पेशीय तंत्र हो गया, मस्कुलर सिस्टम, ठीक है। मानव रोग, मानव रोग भी एक बड़ा टॉपिक है, यहाँ से सवाल बनते ही बनते हैं मानव रोग से, ठीक है। इसके अलावा जैव विकास और जंतुओं का आर्थिक महत्व, ठीक है। अब एनसीईआरटी तो आपको पढ़नी है, लेकिन एनसीईआरटी में से लगभग जितने भी टॉपिक हैं, देखो आठ तो आपके जूलॉजी के टॉपिक हैं और लगभग दस टॉपिक आपके बॉटनी के हैं, ठीक है। तो आठ तो आपके जूलॉजी के हो गए और आठ ही टॉपिक आपके यहाँ पर बॉटनी, यानी सोलह टॉपिक ही हैं आपके टोटल। तो सोलह टॉपिक ही आपको पढ़ने हैं एनसीईआरटी में से। थ्योरी एनसीईआरटी में से पढ़ लीजिए, बाकी जो एमसीक्यूज हैं, जो जितना ज़्यादा आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे उतना आप समझ पाएंगे। तो एक बुक आती है एनसीईआरटी फिंगर टिप्स, ये एनसीईआरटी फिंगर टिप्स की आपको बुक परचेज करनी है, ठीक है ना। डब्ल्यूटीजी की बुक होती है ये, जीव विज्ञान की, ऐसा इसका फ्रंट पेज होता है। इलेवन ट्वेल्थ का एनसीईआरटी इसमें कंप्लीट है, लेकिन आपको ओनली एमसीक्यूज इसमें से पढ़ने हैं। बाकी थ्योरी आपको जो एनसीईआरटी की बुक आती है, जो भी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड में चल रही है, वो किताब आपको पढ़नी है, ठीक है। ये बायोलॉजी का काम हो गया।
तो यदि आप एसएससी एग्जाम, बैंक, रेलवे जैसे जनरल कंपटीशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं और भारत के नंबर वन लर्निंग ऐप Unacademy से आप जुड़ना चाहते हैं तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप कैसे जुड़ पाएंगे और रेगुलर फ्री स्पेशल क्लास और प्लस क्लास ले पाएंगे। तो सबसे पहले आपको भारत के नंबर वन लर्निंग ऐप Unacademy को प्ले स्टोर से डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड करने के बाद रजिस्टर करें, साइन इन करें अपने मोबाइल नंबर से। उसके बाद में कैटेगरी सेलेक्ट करें। सबसे पहले आपको कैटेगरी सेलेक्ट करनी होगी एसएससी नॉन टेक्निकल। सेलेक्ट करने के बाद में जो है आप फ्री स्पेशल क्लास में जाए और मेरा नाम सर्च करें arvindkundara। आप मुझे वहां पर फॉलो कर लें। अगर आपको किसी और एजुकेटर से पढ़ना है तो उसको भी आप लोग फॉलो कर सकते हैं और उनकी क्लास भी ले सकते हैं। फॉलो करने के बाद मैं आप सभी को बताना चाहता हूं, रेगुलर मेरी क्लासेज हो रही हैं, प्लस में भी क्लासेज हो रही है, फ्री में भी क्लासेज हो रही है। मेरी फ्री स्पेशल क्लास मॉर्निंग में सुबह आठ बजे होती है, उसके बाद में ग्यारह बजे होती है और उसके बाद में शाम को आठ बजे और साढ़े नौ बजे क्लास होती है, जिसमें मैं आपको जो है जनरल साइंस और स्टैटिक जीके पढ़ा रहा हूं। तो अगर आपको जनरल साइंस और स्टैटिक जीके पढ़नी है, आपको प्रैक्टिस करना है और वहां पर आना है तो आप लोग मुझसे जुड़ सकते हैं। तो आज शाम को आठ बजे शानदार लाइव क्लास होने वाली है, सभी विद्यार्थी क्लास में जुड़ जाइए। शानदार टॉपिक्स मैं आपको पढ़ाने वाला हूं, तो क्लास में सभी विद्यार्थी जुड़ जाइए। क्लास का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उस पर क्लिक करना, क्लास ओपन हो जाएगी। और अपकमिंग सभी क्लासेस पाने के लिए आप मुझे फॉलो कर लीजिए। मेरी प्रोफाइल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। आप सभी लोग जुड़िए, फ्री क्लास है, कोई विद्यार्थी आ सकता है और पढ़ सकता है। अगर आप जनरल कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, वहां पर बहुत सारे फीचर्स हैं, आपको पोल दिए जाएगा, आपकी रैंक आएगी, तो सभी लोग जुड़ जाइए।
अब हम बात करते हैं केमिस्ट्री का। केमिस्ट्री का भी सेम ही रहेगा जो अभी मैंने बात बताई है। एक बार देख लो कितने टॉपिक केमिस्ट्री के हैं, इलेवंथ के कितने टॉपिक हैं, ट्वेल्थ के कितने हैं, एक पेज पर लिख लो। लिखने के बाद में उन्हीं टॉपिक्स को थ्योरी पढ़ो एनसीईआरटी से, उनके पीछे वाले क्वेश्चन पढ़ो, किताब के चैप्टर्स के जो पीछे, पीछे वाले क्वेश्चन होते हैं उनको आपको पढ़ना है। इसके अलावा, इसके अलावा जो है वही फिंगर टिप्स वाली आपको पुस्तक पढ़नी है। तो यहाँ पर कौन कौन से टॉपिक दे रखे हैं, परमाणु, मूलभूत कण, electron, proton, neutron, Rutherford, quantum संख्या, पाउली आवर्जन सिद्धांत, ऑफबाउ नियम। देखा जाए तो ये पूरा एक ही टॉपिक है, ठीक है। अगर आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पढ़ते हैं, परमाणु पढ़ते हैं, तो उसमें सारे टॉपिक ये पढ़ने पड़ेंगे। उसके बाद पीरियोडिक टेबल हो गया। केमिस्ट्री स्कोरिंग सब्जेक्ट है, अगर आप केमिस्ट्री को समझ गए बारीकी से, बहुत स्कोरिंग सब्जेक्ट है और इसका ज़्यादा बड़ा सिलेबस भी नहीं है, ठीक है। एस एंड पी ब्लॉक आपको पढ़ना होगा, सामान्य परिचय पढ़ना होगा, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, ऑक्सीकरण अवस्था, ये सब आपको देखना होगा। यूनिट थर्ड की बात करें, रासायनिक साम्य यानी केमिकल इक्विलिब्रियम, इसके बारे में आपसे पूछा जाएगा, ये टॉपिक आपके सिलेबस में है। आयनिक साम्य हो गया, गैसीय अवस्था जिसमें बॉयल का नियम, चार्ल्स का नियम, ये पूरा चैप्टर है। Liquid state, solid state, solid state वाला जो टॉपिक है आपको ये ट्वेल्थ क्लास की बुक में मिलेगा एनसीईआरटी में। इसके अलावा विलयन हो गया, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में भी काफ़ी सारी टॉपिक है, तो कुल मिला के दस टॉपिक आपको पढ़ने होंगे केमिस्ट्री में। ऑर्गेनिक में आपका आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर हो गया, हाइड्रोकार्बन हो गया, अनुनाद, ये सभी टॉपिक आ जाएंगे। तो ये दस टॉपिक केमिस्ट्री के इलेवन ट्वेल्थ की किताब से आपको देखने हैं। इलेवन ट्वेल्थ की जो किताब है, जो बुक्स है, उससे आपको देखने हैं। और जो एमसीक्यूज़ की जो प्रैक्टिस करनी है वो एनसीईआरटी फिंगर टिप्स से आपको करनी है। ये बुक आप देख पा रहे होंगे, ये मार्केट से आप परचेज कर लेना, ऑनलाइन भी आपको मिल जाएगी।
एंड लास्ट में फिजिक्स यानी भौतिक विज्ञान, एक ऐसा सब्जेक्ट जिससे सब डरते हैं। बायोलॉजी वालों को लगता है कि हमें इसमें कुछ कर नहीं पाएंगे, मैथ्स वाले भी थोड़ा डरते हैं इससे, लेकिन एक अच्छा टॉपिक है, अच्छा सब्जेक्ट है। जितने भी टॉपिक्स इसमें दे रखे हैं, अगर आप अच्छे से पढ़ते हैं, न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करते हैं तो काफ़ी आसानी होगा। ये भी एक स्कोरिंग सब्जेक्ट है क्योंकि इसका सिलेबस बहुत छोटा है, बहुत ही छोटा सिलेबस है भौतिक विज्ञान का, ठीक है। तो भाई डायनेमिक्स के बारे में दे रखा है, दृढ़ पिंड गति की दे रखा है, ऊष्मा गति की थर्मोडायनेमिक्स, दोलन दे रखा है, वेव दे रखा है, स्तर वैद्युत की, विद्युत धारा, प्रकाशिकी यानी ऑप्टिक्स, ये टॉपिक है आपके, परमाणु नाभिक और अर्धचालक इलेक्ट्रॉनिकी। कुल मिला के दस ही टॉपिक है। आप देखो कि फिजिक्स का सिलेबस कितना छोटा लग रहा है। पहली यूनिट के अंदर, पहले चैप्टर के अंदर कोणीय संवेग के बारे में है, जड़त्व आघूर्ण के बारे में है, दूसरे में थर्मोडायनेमिक्स है आपका, फिर ऑसिलेशन है, उसके बाद वेव है। कुल मिला के बहुत छोटा सिलेबस लग रहा है। दस टॉपिक हैं, अच्छे से पढ़िए एक एक टॉपिक को, एक एक टॉपिक के एमसीक्यूज निकालिए। तो एनसीईआरटी में से आपको थ्योरी पढ़नी है और जो एनसीईआरटी का फिंगर टिप्स है इसमें से आपसे एमसीक्यू सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है ना। इस बुक में से आपको एमसीक्यू जितने बार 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 प्रैक्टिस करेंगे उतना ही निखार आएगा, ये बात ध्यान देनी है। आप बहुत सारे नोट्स लिया हो, बुक्स लिया हो, कोई मतलब नहीं है, एक एक बुक को ही आपको बार बार पढ़ना है। ये जो बुक्स मैंने बताई हैं, अब इससे बाहर भी आप पढ़ते हो वो आपकी मर्जी है, बट सफिशियंट है। ये बुक्स आपके लिए सफिशियंट है, इससे बाहर सिलेबस नहीं जाएगा। जो टॉपिक है मैंने आपको बता दिए। इलेवेंथ ट्वेल्थ क्लास की एनसीईआरटी जो अभी राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड में चल रही है, हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम, जैसे भी आपको अच्छा लगे वैसे। और ये तीनों फिंगरप्रिंट, फिंगर टिप्स वाली बुक, एनसीईआरटी फिंगर टिप्स वाली बुक, और इसके अलावा जो आपका लक्ष्य है जीके के लिए वो बुक, ये कुछ बुक्स हैं जो आपको पढ़नी है। इतना ही आपके पास समय है। काफ़ी बच्चे कमेंट कर रहे हैं कि सर इसका notification कब तक आएगा, इसके बारे में आपने नहीं बताया, तो मैं बता देता हूँ notification. बहुत बच्चे कमेंट कर रहे हैं सर notification कब तक आएगा। इंतजार सभी को है, इंतजार हमको भी है कि notification कब तक आएगा, क्योंकि चार जून को पेपर है। तो चार जून को पेपर है, लगभग तीन महीने पहले इसका notification आ जाना चाहिए, फॉर्म स्टार्ट हो जाना चाहिए। तो मुझे ऐसा लगता है फरवरी मार्च महीने में, या तो फरवरी के लास्ट तक, और फरवरी में भी नहीं आता है तो मार्च में डेफिनेटली इसका जो notification है वो आ जाएगा और आपको सिलेबस और डिटेल में और कंफर्म हो जाएगा, पैटर्न भी कंफर्म हो जाएगा। काफ़ी बच्चे अभी भी डाउट में हैं कि पैटर्न सेम ही रहेगा, चेंज होगा। भैया चेंज होगा तो अब तक बता देते, क्योंकि चार जून को ही पेपर है तो सेम होता तो मतलब अलग होता तो आपको बता देते, सेम ही रहने वाला है क्योंकि पेपर चार जून को ही होगा, ठीक है। इस बात का आप लोग ध्यान रखें। तो तैयारी करते रहे, notification मार्च में आपको देखने को मिल जाएगा या फरवरी के एंड तक, ठीक है। इस प्रकार की और वीडियो पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।